ओमकारम बिंदु सैयुक्तम नित्यम ध्यायंति योगिना कामदम ओक्षदम चेव ओमकाराये नमो नमा नमस्कार छात्रो आज हम रगुवंश महाकाव्य का दूसरा स्लोक पड़ेंगे रगुवंश महाकाव्य के पर्थम स्लोक में हमने जाना था कि राजा दिलीप वशिष्ट जी की गाये को वन में चराने के लिए खोलते हैं इस घटना करम में अगला स्लोक है आईए देखते हैं बहुती सुंदर स्लोक है और इसमें जिस उपमा के महाकविकाली दास धनी माने जाते हैं उसका बहुत सुंदर उदारन यहाँ पर प्रस्तुत किया उन्होंने यहाँ पर बहुती सुंदर उपमा दी गई है जो बहुती परसिद और परचलित है आईए इस लोका से स्वर वाचन करते हैं तस्या खुरन्यास पवित्र पांसुम ए पांसुला नाम धुरिकिर्तनिया मार्गम मनुसे स्वर धर्म पतनी उचारन के उपरांत देखिए अब इसका संकेत कैसे देंगे तस्या डैस डैस स्मृतिर अन्व गच्छत है अब इसका परसंग देखते हैं परसंग कैसे करेंगे प्रस्तुत्तम पद्यमिदम अस्माकम पाठ्य पुस्तक रगुमंशम नामना गरंथात उद्रितम वर्तते प्रस्तुत पद्य हमारी पाठ्य पुस्तक रगुमंश नाम गरंथ से उद्रित है अस्य गरंथ से रचनाकार महा कवी कालिदास वर्तते इस गरंथ के रचनाकार महा कवी कालिदास है असमिन सर्गे इस सर्ग में पुत्र प्राप्ति अर्थम पुत्र प्राप्ति के लिए सै पत्निया राग्य दिलीपस्चे नंदनी गो सेवा या वर्ननम वर्तते पुत्र प्राप्ति के लिए सह पत्नी राजा दिलीप के दुवारा की हुई नंदनी की गो सेवा का वर्नन है अन्वे देखेंगे आईए अब इसकी व्याक्या देखते हैं आई पांसुला नाम पवित्रा नाम धुरी अग्रे किर्तिन्या गणन्या मनुशेश्वर धर्मपत्नी दिलीप राज महेश्षी सुदक्षणा कुरन्यास पवित्र पांसुल सफ विन्यास पवित्र रेणूम तस्याह वसिष्ठ देनो मार्गम पथानाम स्मृती धरम सास्त्रम सुरूते वेदस्य अर्थम अभी धेयम इव यथा अनवे गच्छत अनुसार आईए अब इसका हम अर्थ देख लेते हैं जो की अनवे की साहिता से देखेंगे आई पांसुला नाम धूरी किर्तिन्या पती वरताओं में अग्रगन्य मनुशेश्वर धर्म पतनी राजा दिलिप की धर्म पतनी तस्या किसके लिए आया है नंदनी गाई के लिए उस नंदनी के खुरन्यास पवित्र पांसुम खुरो के रखने से पवित्र जो धूल हो रही है मार्गम मार्ग में स्मृति सुरूते अर्थम इव अनव गच्चते जिस परकार सुरूते कहते हैं वेदोकों वेदोक के अर्थ के पीछे स्मृतियां चलती है उसी परकार नंदनी गाई के पीछे सुदक्षना चलती हुई परतीत हो रही है देखे कितनी सुन्दर उपमा दी है यहाँ पर एक बार इसका सामान्य अर्थ देख लेते हैं पती वर्ताओं में अग्रगन्य राजा दिलीप की धरमपतनी सुदक्षिना उस नंदनी के खुरों के रखने से पवित्र धूली वाले मार्ग में वेद के अर्थ के पीछे समरिति के समान चल रही है धन्यवाद